चलो ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज हम पढ़ने जा रहे हैं Gel electrophoresis के बारे में, ठीक है। ये टॉपिक क्या है, किस चीज़ से रिलेटेड है, थोड़ा सा हम इसे समझते हैं, थोड़ा सा हम रिवाइज करेंगे जो भी हमने कल पढ़ रखा था, ठीक है। तो जो भी हमने अपने पिछले क्लास में पढ़ रखा था वो मैं आपको एक बार रिवाइज कराऊंगी ताकि आपको समझ में आए हम हैं कर क्या रहे हैं, ठीक है। तो ये आपकी फोर फोर्थ स्टेप थी Gel electrophoresis. ये कौन सी स्टेप थी? ये चौथी स्टेप थी Gel electrophoresis, ठीक है। मैंने आपको सेकेंड लेक्चर में, Biotechnology के सेकेंड लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि कुछ स्टेप्स हम करने वाले हैं। टोटल आठ स्टेप में हम अपनी पूरी की पूरी Biotechnology फिनिश करेंगे, ठीक है। तो देखो, मैंने आपको स्टेप्स क्या क्या बताई थी। मैंने आपको बताया था, पहली स्टेप थी, पहली स्टेप हमारी थी identification of DNA, identification of DNA यानी डीएनए को चिन्हित करना, उसे ढूंढना, है ना। दूसरा चीज मैंने पढ़ाया था isolation of DNA, isolation of DNA, इसका मतलब था डीएनए का पृथक्करण, डीएनए का पृथक्करण, है ना। तीसरी बात मैंने आपको पढ़ाई थी cutting of DNA, cutting of DNA यानी डीएनए को काटना, है ना। कटिंग मतलब काटना, डीएनए को काटना। और किसकी मदद से हमने काटा था वो हमने समझ लिया था, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज की मदद से, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, जिसे हम हिंदी में कहते हैं प्रतिबंधन एंजाइम, प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लिएज आप इसे कह सकते हो, एंडोन्यूक्लिएज, ठीक है, ठीक है, न्यूक्लिएज यहाँ पे लिखना था मुझे, ठीक है। तो आपको समझ में आ जाएगा। ये तीन स्टेप हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अगर आपने ये तीनों स्टेप नहीं देखे हैं तो आप मेरी फर्स्ट, सेकेंड, सेकेंड, थर्ड और फोर्थ लेक्चर में मैंने ये आपको तीनों स्टेप बताए हैं। और मैंने फर्स्ट लेक्चर में आपको बताया था, I am sorry, first lecture में मैंने आपको बताया था कि जो इम्पोर्टेंट टर्म्स हैं Biotechnology से रिलेटेड वो मैंने आपको बताया था। सेकेंड लेक्चर में मैंने आपको स्टेप्स बताए थे सारे के सारे आठों स्टेप्स, और उसका एक समरी दिया था। अगर वो समरी आपके दिमाग में है ना, तभी आपको ये स्टेप समझने में आसानी होगी, जो भी मैं एक एक करके पढ़ा रही हूँ। तो अगर आपने दूसरा लेक्चर नहीं देखा है तो उसे जाके आप ज़रूर देखना, ठीक है। Biotechnology का लेक्चर नंबर टू, पूरे चैप्टर का ओवरऑल मैंने आइडिया दिया है कि पूरे चैप्टर में हम करने क्या वाले हैं। तो अगर आप में से किसी ने Biotechnology का लेक्चर नंबर टू नहीं देखा है तो उसे जाके आप ज़रूर देखना, ठीक है। उसके बाद हमने थर्ड लेक्चर में आइसोलेशन और आइडेंटिफिकेशन ऑफ डीएनए पढ़ा था। फोर्थ लेक्चर में हमने कटिंग ऑफ डीएनए देखा था। फिफ्थ लेक्चर में रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस के बारे में और अच्छे से हमने जानकारी ली थी। अब हम चौथी स्टेप करने वाले हैं जो कि है हमारी Gel electrophoresis.
Gel electrophoresis, जिसे हम हिंदी में कहते हैं जेल विद्युत का संचालन। अब ये हम क्यों कर रहे हैं, इसका मकसद भी हमें पता होना चाहिए। तो पहले देखो हम कर क्या रहे थे। अगर मैं शुरू से आपको बताऊं तो हम क्या कर रहे थे। हमारे पास हमारे पास एक व्यक्ति था, हमारे पास एक व्यक्ति था जिसके पास बहुत सारे बाल थे और हम उसके बालों वाला जो जीन था, है ना, बालों वाला जो जीन था, आप कोई भी जीन मान सकते हो, मैंने एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताया है बालों वाला जीन, ठीक है। तो जो इसके बाल को बहुत ज़्यादा घने बनाने के लिए जो जीन रिस्पॉन्सिबल था, जिस जीन की वजह से इसके बहुत सारे बाल आ रहे थे, उसी जीन को हमने क्या मान लिया था, वांछित जीन या वांछित डीएनए मान लिया था, ठीक है। इस वांछित डीएनए को हमें इस व्यक्ति से निकाल करके कहाँ डालना था, किसी परपोषी में डालना था जिसके पास बाल नहीं थे, ठीक है। इसके अंदर हमें डालना था। ये क्या था, हमारा होस्ट था, और होस्ट को हम हिंदी में कहते हैं परपोषी, है ना। तो हम इसके अंदर डालना चाहते थे। डालने के लिए हमें एक चीज़ इस्तेमाल करनी थी, एक संवाहक इस्तेमाल करना था जिसके जिससे हो करके ये वांछित डीएनए कहाँ जाएगा, होस्ट के पास जाएगा, ठीक है। तो हमें एक वेक्टर इस्तेमाल करना था, ठीक है। तो यही हमारे Biotechnology की पूरी प्रोसेस है, हमें यही करना है। हम कर कैसे रहे हैं, पहली बार हमने ढूंढा, पहली बार हमने चिन्हित किया कि अच्छा इस व्यक्ति के अंदर हमारा वांछित जीन है। दूसरे स्टेप में हमने क्या किया, इस व्यक्ति के अंदर से वांछित जीन को निकाला, वांछित जीन को इस व्यक्ति से निकाला। तो पहले इसकी कोशिका निकाली, पहले इसकी कोशिका निकाली यानी कि सेल निकाला, और फिर उस सेल के अंदर से हमने क्या किया, सेल के अंदर से हमने उसका डीएनए निकाल लिया। सेल के अंदर से हमने क्या निकाल लिया, डीएनए निकाल लिया। अब डीएनए निकालने के बाद हम इसे क्या कर रहे हैं, हम इसे काट रहे हैं, कटिंग कर रहे हैं, इसे काट रहे हैं। हम क्यों काट रहे थे, क्योंकि हमें पता है डीएनए तो ऐसा पूरा क्या है, डीएनए है, लेकिन हमारा जो वांछित जीन है मान लो इतने ही दूर है, इतने से पार्ट में हमारा क्या है, वांछित जीन है, तो हमको ये पार्ट और ये पार्ट तो नहीं चाहिए, तो हमें ये वाला पार्ट काट के निकालना था। इसीलिए हमने क्या किया, कटिंग ऑफ डीएनए किया। और किसकी मदद से हमने कटिंग की थी, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस नाम के एंजाइम की मदद से हमने ये कटिंग की थी, ठीक है। इतनी बातें हमने पढ़ ली थी। अब काटने के बाद क्या होगा वो चीज़ें हम पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। काटने के बाद क्या होगा ये सारी चीज़ें हम पढ़ने जा रहे हैं। तो चलो देखते हैं काटने के बाद क्या होगा। देखो अब मैं आपको बताऊं काटने के बाद क्या होने वाला है। पहले काटे कैसे थे वो भी देख लेते हैं। हमने कौन से एंजाइम की मदद से काटा था, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम हमारे पास दो दो थे, है ना।
रिस्ट्रिक्शन एंजाइम हमारे पास दो दो थे। रिस्ट्रिक्शन एंजाइम, या मैं दूसरी बात कहूँ इसे हिंदी में कहते हैं प्रतिबंधन एंजाइम, प्रतिबंधन एंजाइम, ठीक है। ये हमारे पास टोटल दो थे, ये हमारे पास टोटल कितने थे, दो थे। एक था हमारा एक्सोन्यूक्लियस, एक्सोन्यूक्लियस यानी कि जो क्या करता था, एक्सोन्यूक्लियस ये करता था कि वो डीएनए को किनारे किनारे से काटता था, और एक था हमारा एंडोन्यूक्लियस, एंडोन्यूक्लियस। आप मेरे साथ साथ नोट्स बनाते रहा करो, क्योंकि अगर आप नोट बनाओगे, अगर मैं कोई, आप हिंदी मीडियम से हो, मैं कोई चीज़ इंग्लिश में लिख रही हूँ तो मैं उसका हिंदी बता चुकी हूँ पहले भी, तो अगर आप नोट बनाए रहोगे, पर डे लेक्चर देखते रहोगे तो आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो एक्सोन्यूक्लियस, एंडोन्यूक्लियस, हिंदी में भी इसको एक्सो और एंडो ही कहते हैं, ओके। तो एक्सोन्यूक्लियस क्या कर रहा था, न्यूक्लियोटाइड को, डीएनए को, मान लो ये डीएनए था हमारा, डीएनए को एक किनारे से काटता चला आ रहा था, ठीक है। डीएनए को एक किनारे से क्या कर दे रहा था, काटता चला आ रहा था, एक एक न्यूक्लियोटाइड के इसके अलग करता चला आ रहा था। लेकिन जो हमारा एंडोन्यूक्लियस था, जो हमारा एंडोन्यूक्लियस था वो क्या कर रहा था, किसी एक स्पेशल जगह पे काट रहा था, ऐसे नहीं कि चाहे जहां काट दे रहा है, किसी एक स्पेशल जगह पे काट रहा था, ठीक है, ठीक है। तो हमारा जो रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस था वो किसी स्पेशल जगह पे काटता था, ऐसा नहीं कि चाहे जहां काट दे। और एंडोन्यूक्लियस के हमने दो एग्जाम्पल देखे थे पिछले लेक्चर में, मैंने एंडोन्यूक्लियस के दो एग्जाम्पल बताए थे। एक था आपका Eco R one, I am sorry, Eco R one, और दूसरा था आपका हिंद टू, हिंद टू, ठीक है। ये दो रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस मैंने आपको बताए थे। एक्सो की मैंने कोई बात नहीं की थी, एक्सो का भी मैंने आपको एक एग्जाम्पल बता दिया था, हिंद वन। हिंद वन किसका एग्जाम्पल था, एक्सोन्यूक्लियस का एग्जाम्पल था। और इको आर वन और हिंद टू किसका एग्जाम्पल है, एंडोन्यूक्लियस का। तो हम अपने पूरी Biotechnology में इन्हीं दोनों में से किसी एक का इस्तेमाल करेंगे। तो आपकी बुक में इसका इस्तेमाल करके दिखाया हुआ है इको आर वन। और ये किस जगह पे काटता था, मैंने आपको बताया था कि ये विशिष्ट क्षारक अनुक्रम पे काटता था। वो क्षारक अनुक्रम क्या था, जी ए ए टी टी सी, ठीक है, इसी पे वो काटता था। ये क्या था, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस था, या इसी को कहते हैं विशिष्ट क्षारक अनुक्रम, अनुक्रम, विशिष्ट क्षारक अनुक्रम, विशिष्ट क्षारक अनुक्रम, या इंग्लिश में इसे कहते हैं रिकॉग्निशन साइट, रिकॉग्निशन साइट, ठीक है। इसी साइट पे वो क्या करता था, काटता था और जी और ए के बीच में वो कट लगाता था। अगर मैं आपको फिर से एक बार वो रिवाइज करा दूं ताकि हमें समझ में आ जाए। जैसे मान लो हम क्या करने वाले हैं, अपना जो डीएनए हमने बाहर निकाला है, जो हमने स्टेप टू में जो आपका डीएनए हमने निकाला था, मान लो वो ये डीएनए है, ठीक है। मान लेते हैं, आई एम सॉरी मैंने थोड़ा गड़बड़ बना दिया, दूसरा पेज ले लेते हैं। देखो मान लेते हैं वो ऐसा कुछ डीएनए है, ठीक है। खूब लंबा सा मैं बना रही हूँ क्योंकि आपको पता है न्यूक्लियस के अंदर 2.2 मीटर लंबा डीएनए होता है। ये भी आप लिख सकते हो, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ आपके लिए। न्यूक्लियस में यानी कि केंद्रक में, केंद्रक में हमारे ह्यूमन के केंद्रक में 2.2 मीटर लंबा डीएनए होता है, ठीक है। 2.2 मीटर लंबा डीएनए होता है, ये भी चीज़ आपको जानना ज़रूरी है, ठीक है, होता है, ठीक है। तो ये भी चीज़ें आप कहीं नोट कर लेना। चलो आगे बढ़ते हैं। मान लो ये वो वाला डीएनए है जो हमने स्टेप टू में, स्टेप टू में जिसमें डीएनए का हमने पृथक्करण किया था, डीएनए का आइसोलेशन हमने किया था। आइसोलेशन मतलब पृथक्करण है ना, पृथक्करण, जिसमें डीएनए का हमने आइसोलेशन या पृथक्करण किया था, उसमें मान लो हमको ये डीएनए मिला था। इस डीएनए पे मान लो मैं आपको आ, मैंने कहा था ये जो धागे हैं, ये जो ऐसे धागे आपको दिख रहे हैं, एक धागा होता है फाइव प्राइम से थ्री प्राइम तक, दूसरा होता है थ्री प्राइम से फाइव प्राइम, ठीक है। तो आपको धागे को ऐसे देख के मिलाना है, ऐसे उल्टा होते थे। मैंने कहा था ये जो आपके धागे हैं ना वो किसके बने हुए हैं, न्यूक्लियोटाइड के बने हुए हैं, न्यूक्लियोटाइड के बने हैं। और न्यूक्लियोटाइड में तीन चीज़ें होती हैं आपको पता है। शुगर होता है जिसे आप शर्करा कहते हो हिंदी में, दूसरा चीज़ होता है नाइट्रोजिनस बेस जिसे हिंदी में आप नाइट्रोजनी क्षार कहते हो, फिर तीसरा होता है आपका फॉस्फेट पी ओ फोर माइनस, ठीक है, इसको आप हिंदी में भी फॉस्फेट ही कहते हो और न्यूक्लियोटाइड को भी हिंदी में न्यूक्लियोटाइड ही कहते हैं, ठीक है। इतनी बातें आपको पता थी। और मैंने कहा था जो इसके जो नाइट्रोजनस बेस होते हैं अंदर की तरफ लटकते होते हैं, जैसे मान लो यहाँ पे ए है, यहाँ पे टी है, यहाँ पे टी है, यहाँ पे सी है, यहाँ पे मान लेते हैं जी था, ठीक है, यहाँ पे फिर ए है। इसी तरह से क्या है, इसी तरह से यहाँ पे यहाँ पे लटके होते हैं बेस, ठीक है, ए, यहाँ पे टी, यहाँ पे जी, ऐसे करके नाइट्रोजनस बेस ऐसे लटके होते हैं, ठीक है। इस तरह की बातें हमने पढ़ी थी अपने पिछले पिछले लेक्चर में।
इस तरह की बातें हमने पिछले लेक्चर में अपनी पढ़ी थी। और हमने क्या डाल रहे हैं, हम डाल रहे हैं E को आर वन रिस्ट्रिक्शन एंजाइम हम डाल रहे हैं, जो कि कहाँ काटेगा, जो कि आपके रिस्ट्रिक जो इको आर वन है ना, इको आर वन, ये कहाँ काटता है, जी ए ए टी टी सी। इसको जहाँ भी जी ए ए टी टी सी दिख जाएगा वो यहाँ पे ऐसे काट देगा। देखो ऐसा इसे जहाँ भी दिख जाएगा ना, वो जी और ए के बीच में क्या कर देगा, काट देगा। ये चीज़ें हमने बहुत अच्छे से पिछले लेक्चर में पढ़ी थी। तो अगर आपको ये चीज़ें नहीं समझ में आ रही है तो एक बार आप पिछला लेक्चर ज़रूर देखो, ठीक है। रिस्ट्रिक्शन एंजाइम समझ में आएगा तभी ये वाली स्टेप आपको समझ में आएगी। तो आप कोई भी मेरा लेक्चर देख रहे हो तो आप ऐसे अधूरे में बीच से देखना स्टार्ट करोगे तो आपको बहुत दिक्कतें आएंगी। तो इस वाले चैप्टर में, खास करके इस चैप्टर में आप शुरू से वीडियो देखो, ठीक है, एक एक वीडियो देखो तभी आपको पूरी तरह से समझ में आएगा। चलो देखो, मान लेती हूँ ऐसा सीक्वेंस यहाँ पे भी है जी ए ए टी टी सी, ठीक है, जी ए ए टी टी सी, मान लेती हूँ यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है और कहीं यहाँ पे भी है, ठीक है। तो अगर हमारा देखो, और मान लेते हैं ये वाला इतना जो पार्ट था वो था क्या हमारा, वो हमारा डिजायर्ड जीन है। मान लेते हैं इतना पार्ट क्या है हमारा डिजायर्ड जीन है, ठीक है, इतना पार्ट हमारा डिजायर्ड जीन है, इतना ही पार्ट हम काट के निकालना चाहते हैं, ऐसा हम मान लेते हैं, ठीक है। ये जो मैंने पर्पल कलर से बनाया है, मान लो यही हमारा क्या है, वांछित जीन है, वांछित जीन है। मैंने आपको बताया था ना, देखो मैं एक बार फिर से आपको दिखा देती हूँ वाले पेज। देखो मैंने आपको कहा था कि ये मान लो डीएनए है, इसका इतना भाग क्या है, वांछित डीएनए, बाकी का हमारे काम का नहीं है। तो इसी वांछित डीएनए को मैं यहाँ कुछ इस तरह से बना रही हूँ। मान लो ये जो पर्पल वाला है वही आपका क्या है, वांछित जीन है। वो छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है, अलग अलग हो सकता है। वहाँ पे मैंने छोटा बना के दिखाया था, यहाँ बड़ा दिखा रही हूँ, तो आप कंफ्यूज मत होना, वो कैसा भी हो सकता है, ठीक है। तो देखो हमने जब इस एंजाइम से इसे काटना शुरू किया तो हमको देखो कितने खंड मिले। देखो मैं बताने की कोशिश करती हूँ। देखो एक बार तो इस जी और ए के बीच में हमको कट लगेगा, ठीक है, एक बार तो ये एक खंड हमको मिल गया, ठीक है। फिर मान लो यहाँ पे भी था, यहाँ पे भी इतना कट लग गया, यहाँ पे है, यहाँ पे, तो यहाँ पे भी इतना कट लग गया। तो हमको देखो एक टुकड़ा, दो टुकड़ा और ऐसे ही कई टुकड़े सामने मिल जाएंगे। तो हमें तो चाहिए सिर्फ ये वाला टुकड़ा ना, हमें इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, हमें सिर्फ ये वाला टुकड़ा चाहिए हमारा। तो इस टुकड़े को हम अलग कैसे करेंगे? जैसे मान लो हमने ऐसा तो नहीं है एक डीएनए से पकड़ के काटना शुरू किया है। हम जब लैब में एक्सपेरिमेंट करते हैं तो हम टेस्ट ट्यूब लेते हैं, जिसे हिंदी में आप कहते हो परख नलिका, ठीक है, परख नली कहते हो आप। टेस्ट ट्यूब लेते हैं, टेस्ट ट्यूब के अंदर हमारा डीएनए रहता है ऐसा, और फिर इसी में हम क्या डाल देते हैं, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम ई को आर वन डाल देते हैं। और फिर ये क्या होता है, फिर ये कट जाता है। फिर क्या होगा, इसके अंदर कट कट के हमें छोटे छोटे टुकड़े मिल जाते हैं, ऐसे छोटे छोटे टुकड़े मिल जाते हैं।
अब हम अपने इस टुकड़े को अलग कैसे करेंगे ये भी हमें पढ़ना है। इस टुकड़े को अलग करने के जो प्रोसेस है ना, उसी को हम कहते हैं Gel electrophoresis. और वही आज हम समझने वाले हैं कि जो हमने कई सारे टुकड़े काट दिए उसमें से अपनी पसंद का टुकड़ा कैसे अलग करें, अपनी पसंद का डीएनए का फ्रैगमेंट या डीएनए का खंड कैसे हम अलग करेंगे, यही आज हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो इतनी बातें तो मैं पिछले क्लास में बता चुकी थी। अब इसे अलग कैसे करेंगे, हम करेंगे Gel electrophoresis की मदद से। ठीक है, एक मेथड है, एक तरीका है जिसकी वजह से हम इसे अलग कर पाएंगे, और वो तरीका है आपका Gel electrophoresis. ठीक है, अब हम अपने मेन टॉपिक पे आज के आए हैं, Gel electrophoresis. ठीक है, Gel electrophoresis जिसे हिंदी में कहते हैं जेल विद्युत संचालन, जेल विद्युत संचालन। ठीक है, जेल विद्युत संचालन इसे हम कहते हैं। तो ठीक है, अब हम अपने मेन टॉपिक पे आ गए हैं जो कि है Gel electrophoresis या जेल विद्युत संचालन। यानी इसका काम क्या है, आप इसका मकसद लिख लेना। ये हम क्यों करते हैं, हम इसलिए करते हैं डीएनए फ्रैगमेंट यानी डीएनए के खंड जो हमने निकाल रखे हैं, डीएनए फ्रैगमेंट या हिंदी में आप कह सकते हो इन्हें खंड, डीएनए के खंड को अलग करने के लिए या छांटने के लिए, छांटने के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, Gel electrophoresis का इस्तेमाल करते हैं। तो इसका मकसद आपको पता होना चाहिए कि Gel electrophoresis कर क्यों रहे हैं। डीएनए के जो हमें खंड मिले हैं उसे छांटने के लिए Gel electrophoresis की जा रही है। ठीक है, इतनी बात जब आपको समझ में आ गई तब हम आ-, आगे बढ़ते हैं। Gel electrophoresis में हम करेंगे क्या, हम एक तरह जेल नाम से पता चल रहा है हम कोई जेल लेने वाले हैं। तो जेल क्या होता है आपको पता होगा, आपने बचपन में जेली वगैरह खाई होगी ना, जो ऐसे मतलब होती है, जैम आप जानते हो, जैम, ठीक है, जैम ब्रेड वगैरह पे लगा के आप खाते हो, वो भी क्या है, एक तरह की जेली है। ठीक है, और बचपन में आप छोटे-छोटे से जेली टॉफ़ी होती हैं वो सब भी आप खाते हो। तो जेल मतलब होता है जो कि ना लिक्विड हो, ठीक है, और ना ही सॉलिड हो, ना तरल पदार्थ हो ना ठोस हो, बल्कि उसके बीच का हो। ठीक है, उसे हम क्या कहते हैं, जेल कहते हैं। ठीक है, तो देखो आप बालों वगैरह में भी जेल यूज करते होगे, आपको मा-, अच्छे से मालूम है जेल क्या होता है। ठीक है, तो जेल हम एक तरह का जेल यूज करेंगे और उस जेल का नाम है अगार। ठीक है, क्या नाम है उस जेल का, अगार, अगरोज उसे कहते हैं, अगरोज जेल, अगरोज जेल। तो देखो दो शब्द आते हैं, एक शब्द तो आता है अगार ठीक है, अगार। और दूसरा शब्द आता है एगरोज, जो मैंने यहाँ पे लिखा है आपके लिए। अगार होता है ये मतलब थोड़ा सा इम्प्योर फॉर्म होता है, मतलब कि इसी को और ज़्यादा साफ सुथरा कर दो तो उसी को हम क्या कह देते हैं, एगरोज कह देते हैं। जैसे ये क्या है, इसमें थोड़ा सा मतलब कुछ कचड़ा वगैरह मिला हुआ है, इसको और ज़्यादा साफ कर दो तो हम उसे क्या कहते हैं, एगरोज कहते हैं। तो दोनों सेम चीज़ है, बस ये थोड़ा सा ज़्यादा प्योर है, ठीक है। अब देखो ये मिलता कहाँ से है, ये एगरोज मिलता कहाँ से है, ये भी आपको याद रखना है। ये एक तरह के सी वीड से मिलता है। सी वीड मतलब होता है समुद्री घास, समुद्री घास। ये एक तरह के समुद्री घास से मिलता है और उस समुद्री घास का नाम है, उसका नाम भी हमें पता होना चाहिए, उसका नाम है जेलिडियम एंड ग्रेसिलेरिया। ग्रेसिलेरिया ये आपके क्या है, ये लाल शैवाल हैं। आपकी एनसीईआरटी, आपकी एनसीईआरटी क्लास इलेवेंथ में ये दे रखा है, ठीक है, क्लास इलेवेंथ में। तो अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हो तो आपको हर क्लास की एनसीईआरटी, क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, इसलिए मैं आपको ये बता दे रही हूँ। ये क्या है, क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी में चैप्टर नंबर थ्री में दे रखा है, जो कि प्लांट किंगडम वाला चैप्टर है। उसमें आपको रेड एल्गी के बारे में बताया रखा है। रेड एल्गी जिसे हिंदी में आप कहते हो लाल शैवाल, लाल शैवाल। उसके अंदर ये एग्जाम्पल दे रखा है जो कि है जेलिडियम और ग्रेसिलेरिया। मैं इसको हिंदी में भी लिख देती हूँ, हालांकि ये साइंटिफिक नाम है फिर भी मैं लिख दे रही हूँ। जेलिडियम, जेलिडियम और इसका है ग्रेसिलेरिया, ग्रेसिलेरिया, ठीक है। ये क्या है आपके, ये आपके दो तरह के एल्गी हैं या दो तरह के लाल शैवाल हैं, जिनसे हम क्या निकालते हैं, जिनसे हमको ये एगार नाम का जेल मिलता है। अरे जैसे गाय होती है ना, गाय से हमें दूध मिलता है, ठीक है, काऊ से हमें मिल्क मिलता है, सेम टू सेम ये जो रेड एल्गी है उससे हमें क्या मिलता है, उससे हमें एगार मिलता है, जिसका हम इस्तेमाल किस में करते हैं, Gel electrophoresis में हम इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो चलो देखते हैं, देखते हैं कि इसका इस्तेमाल हम कैसे करेंगे और क्या-क्या मेथड हम लगाने वाले हैं इसमें, ठीक है। चलो ये सारी बातें हम समझते हैं अब। तो देखो Gel electrophoresis में क्या करते हैं, हम एगार का एक जेल लेते हैं। ये क्या है, मान लो, ये मान लो एगार का जेल है, हमने इसको ऐसे जमा के ऐसे बना दिया है, ठीक है, हमने इसको इस तरह से बना दिया है, ठीक है, क्यूबॉइड के शेप में हमें, हमने बना दिया है। क्यूबॉइड मतलब होता है घन, घनाभ शायद इसका यही होता है नाम। घन आप जानते हो ना, घन मतलब क्यूब, और क्यूबॉइड घनाभ शायद होता है। अगर इसका ये सही नहीं होगा तो मैं आपके लिए लिख के दे दूंगी, ठीक है। घनाभ ही इसे कहते हैं। तो देखो ये क्या है, हमारा एगरोज जेल है, एगरोज जेल है, ठीक है, जो हमने कहाँ से निकाला है, लाल शैवाल से निकाला है। हम इस जेल में क्या करते हैं, छोटे छोटे से गड्ढे बना देते हैं, छोटे छोटे से गड्ढे बना देते हैं, ठीक है। आप एक भी बना सकते हो, एक से ज़्यादा भी बना सकते हो, आपकी इच्छा के ऊपर है, ठीक है। इसमें हम क्या कर देते हैं, छोटे छोटे से गड्ढे बना देते हैं और इसके एक साइड में हम क्या लगा देते हैं, पॉजिटिव चार्ज लगा देते हैं। जहाँ गड्ढे बनाते हैं वहाँ नेगेटिव चार्ज लगता है और यहाँ पे क्या लगाते हैं, पॉजिटिव चार्ज लगा देते हैं, ठीक है। तो ये हमने क्या लगा दिया है, चार्ज लगा दिया है। अब इस चार्ज का क्या काम है देखते हैं। हमें पता है डीएनए पे मैंने आपको बता रखा था कि डीएनए में क्या होता है, डीएनए के न्यूक्लियोटाइड में फॉस्फेट नाम का एक फॉस्फेट नाम का एक कंपाउंड मिलता है। याद करो मैंने यहाँ पे आपको बताया था कि जो डीएनए के ये धागे बने होते हैं, धागे माने रज्जुक या इंग्लिश में जिसे आप स्ट्रैंड कहते हो, डीएनए के ये जो स्ट्रैंड बने होते हैं ना, स्ट्रैंड, डीएनए के ये जो स्ट्रैंड बने होते हैं ये तीन चीज़ों के बने होते हैं, शुगर, नाइट्रोजन बेस और फॉस्फेट। और मैंने आपको बताया था इसी फॉस्फेट की वजह से जो डीएनए होता है, डीएनए पे कैसा चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज होता है, यानी ऋणात्मक आवेश होता है, ऋणात्मक आवेश होता है। और आपको इतना तो पता होगा कि अगर पॉजिटिव है और पॉजिटिव है तो वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, एक दूसरे से दूर भागते हैं, और एक नेगे पॉजिटिव हो एक नेगेटिव हो तो वो एक दूसरे की तरफ आकर्षित होते हैं या नज़दीक आते हैं, ठीक है। तो सेम टू सेम यही वाला कॉन्सेप्ट हम यहाँ पे लगाने वाले हैं। हमारे डीएनए को हम कहाँ भरेंगे, ये जो हमने गड्ढे बनाए हैं एग्रोज में, इसी में हम अपना क्या डाल देंगे, इसी में हम अपना डीएनए भर देंगे, ठीक है। हमने अपना डीएनए क्या कर दिया, इसी एगरोज जेल में, इसी गड्ढे में, एगरोज जेल के इसी गड्ढे में हमने अपना डीएनए डाल दिया। ये जो लाल कलर से मैंने दिखाया वो क्या है आपका, डीएनए के फ्रैगमेंट्स हैं, डीएनए के टुकड़े हैं जिन्हें आपको अलग करना है, ठीक है। ये डीएनए के वो टुकड़े हैं जिन्हें आपको क्या करना है, अलग करना है। और डीएनए पे हमको पता है कैसा चार्ज होता है, नेगेटिव होता है, ऋणात्मक आवेश होता है, ठीक है। तो हम चाहते हैं कि डीएनए के टुकड़े ना अलग अलग हो जाएं। अलग अलग कैसे होंगे, जब हम यहाँ पे नेगेटिव चार्ज लगाएंगे और डीएनए पे भी नेगेटिव है तो आपस में इन दोनों में क्या होगा, रिपल्सन होगा, एक दूसरे से दूर भागना चाहेंगे। और यहाँ पे पॉजिटिव है, नेगेटिव पॉजिटिव की तरफ भागना चाहेगा, ठीक है।
तो आप यूं समझ सकते हो कि यहाँ पे जो डीएनए है उस पर नेगेटिव चार्ज है, वो पॉजिटिव की तरफ भागना चाहेगा, ठीक है, तो वो भागते रहेंगे, देखो कुछ ऐसे भागते रहेंगे पॉजिटिव की तरफ, ठीक है। जो जितना ज़्यादा बड़ा होगा, जो जितना मोटा होगा वो कम भाग पाएगा, जो जितना छोटा होगा वो आगे तक भाग पाएगा। डीएनए के जो हमने टुकड़े बनाए थे, मान लो ऐसे ऐसे टुकड़े थे, तो हो सकता है कोई बड़ा टुकड़ा हो, कोई छोटा टुकड़ा हो, है ना, कोई बहुत बड़ा हो, ठीक है, कोई बहुत छोटा सा टुकड़ा हो, तो ऐसे कई सारे टुकड़े हो सकते हैं हमारे डीएनए के। तो जो सबसे मोटा टुकड़ा होगा, सोचो ना, जो मोटा है वो कम भाग पाएगा तो वो पीछे रह जाएगा, और जो जितना पतला होगा उतना वो आगे बढ़ता चला जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से होता है, जितने भी मोटे टुकड़े होंगे वो पीछे आपको नजर आएंगे और जितने भी पतले टुकड़े होंगे वो आपको आगे नजर आएंगे, ठीक है। तो इस तरह से हमको सारे टुकड़े अलग-अलग होते हुए दिखाई दे देते हैं। एक और चीज हम करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे हम जब डीएनए के टुकड़े डालते हैं ना, तो इसके साथ-साथ यहाँ पे एक हम चीज़ डालते हैं जिसे हम कहते हैं इथीडियम ब्रोमाइड, ठीक है। हम इसके साथ-साथ क्या डालते हैं, हम डालते हैं इथीडियम ब्रोमाइड। इथीडियम ब्रोमाइड ये एक केमिकल है, ब्रोमाइड, ठीक है। इसको शॉर्ट में लिखते हैं ETBR। Ethidium bromide नाम का एक केमिकल डाल देते हैं, क्योंकि डीएनए के ये जो टुकड़े हैं ना वो इतने छोटे हैं कि हमको नज़र ही नहीं आते। अगर हम इसे देखना चाहेंगे तो हमें नज़र ही नहीं आएगा, तो इसीलिए हम उसमें ये डाल देते हैं। ये एक तरह का कलर होता है, ये डीएनए को चमकने में हेल्प करता है, ये एक तरह का रेडियो एक्टिव सब्सटेंस है, रेडियो एक्टिव पदार्थ है। अगर हम इसे डीएनए में डाल देंगे, ये हमारे डीएनए से चिपक जाता है और हमारा डीएनए इससे चमकने लगता है, और जब हमारा डीएनए चमकने लगेगा तो हमें नज़र आ जाएगा, ठीक है। तो एक बार फिर से समझो हम क्या कर रहे हैं। हमने एगरोज जेल लिया, ये जो आपको दिख रहा है, ये जो मैंने ऐसे बनाया है वो क्या है, एगरोज जेल है, ठीक है। कहाँ से मिला है, लाल कलर के शैवाल से मिला है, जिसे आप रेड एल्गी इंग्लिश में कहते हो, ठीक है। उसमें हमने किनारे किनारे तीन गड्ढे कर दिए, एक गड्ढा भी कर सकते हो, तीन कर सकते हो, दस कर सकते हो, आपकी इच्छा, ठीक है। उन गड्ढों में हमने क्या कर दिया, जो डीएनए के टुकड़े हमने काट रखे थे वो डीएनए के टुकड़े हमने भर दिए, ठीक है। और हमें पता है डीएनए के टुकड़ों पे आवेश कैसा होता है, नेगेटिव चार्ज होता है, ऋणावेश होता है। तो हमने क्या किया, इधर साइड में इधर नेगेटिव चार्ज का प्लेट लगा दिया, इधर पॉजिटिव चार्ज लगा दिया। तो हमें इतना पता है कि डीएनए नेगेटिव है तो नेगेटिव से दूर भागना चाहेगा और पॉजिटिव की तरफ भागना चाहेगा, ठीक है। तो इसीलिए डीएनए क्या हो गए, जैसे ही हमने नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज लगाया, डीएनए यहाँ से यहाँ क्या हो गए, भागने लगे। और जैसे ही डीएनए भागने लगे तो वो सारे डीएनए अलग-अलग हो गए, सारे टुकड़े जो हमारे थे वो अलग-अलग हो गए। किसके आधार पे, साइज के आधार पे। किसके आधार पे, साइज के आधार पे। ये आप बात याद रखना कि Gel electrophoresis किस आधार पे हो रहा है, साइज के आधार पे। साइज मतलब आकार के आधार पे कि बड़ा है तो पीछे रह जाएगा, छोटा है तो आगे चला जाएगा। और मान लो हमारा जो वांछित डीएनए था वो छोटा था तो हम यहाँ से उसे निकाल लेंगे, बड़ा था तो यहाँ से उसे निकाल लेंगे, ठीक है। तो ऐसे जब टुकड़े हमको अलग अलग दिखने लगेंगे तो हम अपना वांछित जो टुकड़ा है उसको बाहर निकाल लेंगे। जो वांछित जीन था हमारा उसको हम क्या कर लेंगे, यहाँ से बाहर निकाल लेंगे। इसीलिए हम ये Gel electrophoresis कराते हैं ताकि हमारे डीएनए के जो खंड है वो अलग अलग हमको नजर आने लगे। अब क्योंकि ये ऐसे ही नज़र नहीं आते तो हमें इसके अंदर क्या डालना पड़ता है, इथीडियम ब्रोमाइड नाम का एक रासायनिक पदार्थ डालना पड़ता है, जिसकी वजह से ये डीएनए क्या होंगे, चमकने लगेंगे और हमें नज़र आ जाएंगे, ठीक है। और नज़र कैसे आएंगे, ऐसे हमारे हमें खुली आंखों से ये नहीं दिखते हैं। जब हम इसे यूवी लाइट लाइट के अंदर डालते हैं, यूवी रेज के अंदर डालते हैं, तब हमें दिखता है। यूवी रेज क्या होती हैं, पराबैंगनी किरणें, पराबैंगनी किरणें होती हैं। पराबैंगनी किरणें जब इसके ऊपर डालेंगे तो वो क्या होंगे, डीएनए फ्रैगमेंट्स चमकने लगेंगे और हमें नजर आ जाएंगे, ठीक है। और फिर वहां से जो हमारा वांछित डीएनए होगा उसको हम चुन करके निकाल लेंगे। बात समझ में आई? यही जो आपकी प्रोसेस है यही क्या कहलाती है, Gel electrophoresis कहलाती है। अब इसे इसे हम निकालेंगे कैसे, उसको भी हमें थोड़ा सा पढ़ना है। ये जो हमारे छोटे छोटे टुकड़े हैं ना, इसको हमें एक एक को निकालना भी है। निकालेंगे कैसे, इसको निकालने की प्रोसेस को हम कहते हैं इल्यूजन, इल्यूजन, ठीक है। हिंदी में इसे हम कहते हैं इल्यूजन ही, हिंदी में भी इसे कहते हैं, पर हिंदी में इसका एक और नाम है, इसे हम कहते हैं छालन, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं हिंदी में, छालन, या फिर आप इसे इल्यूसन भी कह सकते हो, इल्यूसन। अब इसमें हम क्या करते हैं, हम ये जो एगरोज जेल में एक एक टुकड़े हैं ना, हम इसको एगरोज जेल को काट लेते हैं। जैसे मान लो हमने इस तरह से काट काट के काट काट के क्या किया, एक एक टुकड़े को अलग कर लिया। तो जेल को काट करके डीएनए के टुकड़ों को अलग करना ही क्या कहलाता है, इल्यूशन कहलाता है, ठीक है। इल्यूजन मतलब क्या होता है, मैं आपके लिए डेफिनेशन लिख देती हूँ। इल्यूजन मतलब होता है, इल्यूजन मतलब क्या होता है, इल्यूजन मतलब होता है कि वांच जो आपका डीएनए है, DNA fragment, DNA fragment, DNA fragment मतलब डीएनए का खंड, डीएनए का खंड। इस डीएनए को खंड को हम क्या करते हैं, हम जेल को काट करके डीएनए का खंड बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे आपके लिए लिख देती हूँ कि agarose gel, agarose, agarose gel को काट करके काट करके डीएनए को डीएनए को एक्सट्रैक्ट करना। एक्सट्रैक्ट मतलब बाहर निकालना है ना। एक्सट्रैक्ट को आपके एनसीईआरटी में हिंदी में लिख रखा है निष्कर्षण, निष्कासित करना, ठीक है, निष्कासित करना, निष्कर्षित करना, ठीक है। एक्सट्रैक्ट करना ही क्या कहलाता है, ही छालन कहलाता है या इल्यूशन कहलाता है, छालन कहलाता है, ठीक है। एगरोज जेल को काट करके डीएनए का, डीएनए को एक्सट्रैक्ट करना या बाहर निकालना, डीएनए के टुकड़ों को कह देना आप, डीएनए के फ्रैगमेंट को, फ्रैगमेंट, डीएनए के फ्रैगमेंट या टुकड़ों को बाहर निकालना ही क्या कहलाता है, वह यही कहलाता है आपका इल्यूशन, ठीक है। तो एक बार हम समराइज कर लेते हैं हमने किया क्या, हमने क्या किया, हम हमारे पास हमने शुरू शुरू में डीएनए को ढूंढा कि किसके अंदर से हमें डीएनए निकालना है, फिर उस व्यक्ति से हमने डीएनए का पृथक्करण किया, पृथक्करण करने के बाद हमने डीएनए को काट दिया, किसकी मदद से, रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की मदद से हमने अपने डीएनए को काट दिया, ठीक है। उस रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की मदद से काटने के बाद हमारे पास डीएनए के कई सारे टुकड़े हो गए, जैसे मान लो ये एक टुकड़ा, ये है, ये है, ये है, ऐसे कई सारे टुकड़े हो गए। लेकिन मान लो हमको ये वाला टुकड़ा चाहिए था, अब हम इसे अलग कैसे करेंगे? टुकड़ों का एक पूरा ढेर लगा हुआ है आपके पास, उसमें से आप अपनी पसंद का टुकड़ा या वांछित डीएनए कैसे अलग करोगे? वो अलग करने की प्रोसेस ही क्या है, Gel electrophoresis है। उस प्रोसेस में आप एगरोज जेल का इस्तेमाल करते हो, जिसमें छोटे-छोटे से गड्ढे बनाते हैं और उसमें डीएनए के टुकड़ों को डाल दिया जाता है, ठीक है। डीएनए के टुकड़ों पे नेगेटिव चार्ज होता है, ऋणावेश होता है, और उसी साइड में, जिस साइड में आपने डीएनए के टुकड़े डाले हैं उस साइड में आप नेगेटिव चार्ज लगाते हो और दूसरी साइड में आप क्या लगा देते हो, पॉजिटिव चार्ज। तो ये दोनों एक दूसरे को रिपेल करते हैं, एक दूसरे से दूर भागते हैं और भाग के किधर जाते हैं, पॉजिटिव की तरफ। जो जितना छोटा होगा वो उतना आगे तक जाएगा, जो जितना बड़ा होगा वो उतना पीछे रह जाएगा। तो किस आधार पे हमने इसको अलग-अलग किया है, साइज के आधार पे, आकार के आधार पे हमने अलग किया है, ठीक है। और जब हमने इसे इन गड्ढों में डाला था तो हमने वहाँ पे इथीडियम ब्रोमाइड डाल दिया था। इथीडियम ब्रोमाइड आपके लाल कलर का एक केमिकल होता है, आपको इसका कलर भी याद रखना है। आप कहोगे इसे रेड या फिर ऑरेंज, लाल या नारंगी कलर का होता है ये, ठीक है, लाल या नारंगी रंग का होता है ये, नारंगी रंग का होता है, ठीक है। तो ये लाल या नारंगी रंग का होता है। इसके बाद हमने क्या किया था, ये डालने के बाद हम ये जब अलग हो गए थे तो हमने इसको क्या किया, यूवी रेज, यूवी लाइट के अंदर इस पे यूवी रेज डाला और हमने डाल के हमको क्या नज़र आया, ये जो हमने आए टुकड़े थे वो चमकते हुए हमको नज़र आने लगे।
तो इसमें से जो हमारा वांछित डीएनए था हम उसे काट करके क्या कर लेंगे, अलग कर लेंगे। और एगरोज जेल को काट करके अपने वांछित डीएनए के टुकड़े को अलग करना ही क्या कहलाता है, इल्यूशन कहलाता है। ठीक है, एगरोज जेल को काट करके डीएनए फ्रैगमेंट को निष्कासित करना या फिर एक्सट्रैक्ट करना ही क्या कहलाता है, छालन कहलाता है या इल्यूशन कहलाता है। ठीक है, तो ये बात हो गई आपके इसकी, ये पूरा पूरा हमारा खत्म हो चुका है Gel electrophoresis. तो देखो हमने चार स्टेप पढ़ लिया। हमने पहला स्टेप क्या पढ़ा था, हमने पहला स्टेप पढ़ लिया था आइडेंटिफिकेशन, डीएनए की पहचान करना। दूसरा स्टेप हमने पढ़ लिया था डीएनए को आइसोलेशन, आइसोलेशन मतलब पृथक्करण करना, पृथक्करण करना। तीसरा स्टेप हमने पढ़ लिया था कटिंग, यानी डीएनए को काटना, काट करके उसके टुकड़े बनाने हैं ना, डीएनए को काटना। चौथा स्टेप हमने पढ़ लिया gel electrophoresis, gel electrophoresis जिसे हिंदी में कहते हैं जल विद्युत संचालन फोरोसिस। इसकी वजह से हमने क्या कर लिया, डीएनए, डीएनए के खंड को, खंड को आकार के आधार पे, आकार यानी साइज के आधार पे, आधार पर अलग कर लिया, अलग कर लिया। ठीक है, इसमें हमने क्या किया, डीएनए को के खंड को साइज या आकार के आधार पे हमने क्या कर लिया, अलग कर लिया। अब अलग करने के बाद हम इसे चाहते क्या हैं, याद करो मैंने पहले, पहले ही आ, शुरू में ही आपको बताया हम चाहते क्या हैं। वांछित डीएनए को निकाल करके हम चाहते हैं संवाहक के माध्यम से हम कहाँ ले जाएं, परपोषी तक ले जाएं। ठीक है, तो संवाहक से अब हम इसे क्या करेंगे, जोड़ना चाहेंगे। ठीक है, तो अब हमारा नेक्स्ट स्टेप होना चाहता है, होना चाहिए कि संवाहक से हम इसे डीएनए के खंड को जोड़ दें। लेकिन मान लो आपसे कुछ गलती हो गई, ठीक है, मान लो आपसे, मान लो आपका ये डीएनए का खंड निकल के आया है, आप इसे ले जाकर संवाहक पे जोड़ दो और आप इसे परपोषी के अंदर डाल दो, होस्ट के अंदर डाल दो। लेकिन मान लो आपसे कोई गलती हो गई तो आपकी इतनी सारी मेहनत बेकार चली जाएगी। तो हम क्या करेंगे, हम इसका खूब सारी फोटोकॉपी बना लेंगे। ठीक है, ये जो हमने अभी निकाला है ना, इसका हम क्या करेंगे, खूब सारी फोटोकॉपी बना लेंगे, फोटोकॉपी करवा लेंगे, ताकि एक अगर हमारी कॉपी खराब हो जाए तो हमारे पास दूसरा रहे, तीसरा रहे, हम बार बार उसे क्या कर सकें, हम बार बार उसे इस्तेमाल करके आगे की प्रोसेस कर सकें। तो इसके फोटोकॉपी करना ही क्या कहलाता है, पीसीआर कहलाता है। अब ये पीसीआर क्या है हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। ठीक है, हम इसी डीएनए के खंड का क्या करेंगे, बहुत सारी कॉपी बनाएंगे उसकी। तो उस किस मेथड से बनाएंगे, पीसीआर मेथड की हेल्प से बनाएंगे। अब पीसीआर क्या होता है हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। और एक और बात, क्योंकि मैंने आपको ये चीज़ पढ़ा दिया है तो अब आपको एक और हेडिंग पढ़ के आनी है। आपके बुक में, आपके बुक में Eleven point eleven point two point one में ही लास्ट में दे रखा है, सबसे लास्ट में आपको Gel electrophoresis के बारे में बता रखा है, ठीक है। जो मैंने ऐसे एगरोस जेल बनाया था ना, उस तरह से डायग्राम बना के आपके एनसीईआरटी में बता रखा है, तो आप उसे जाके ज़रूर देखना, ठीक है। वो आप हेडिंग पढ़ लोगे तब आपको पूरा पूरा समझ में आ जाएगा। जब भी मैं कोई चीज़ पढ़ाया करूँ तो आप जाके उसकी एनसीईआरटी ज़रूर पढ़ा करो। ये मैंने क्या लिख दिया, आइडेंटिफिकेशन मुझे लिखना था, आइडेंटिफिकेशन, ठीक है, डीएनए की पहचान करना। तो जब भी मैं कोई भी लेक्चर पढ़ा दिया करूं तो उससे रिलेटेड आप एनसीईआरटी ज़रूर पढ़ा करो। आपकी एनसीईआरटी पढ़ना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नीट में क्वेश्चन एनसीईआरटी से ही आते हैं, ठीक है। एनसीईआरटी आप एक बार मुझसे समझ लोगे, फिर जाके पढ़ोगे तो एनसीईआरटी आपको बहुत आसान लगेगी, ठीक है। तो एक बार मुझसे पढ़ने के बाद आप जाके एनसीईआरटी एक बार देख लिया करो कि उसमें किस किस शब्दों में लिखा हुआ है। एनसीईआरटी के शब्द आपके लिए ज़रूरी हैं कि किन शब्दों में किस चीज़ को बयां किया गया है। आपको पता सब कुछ होता है लेकिन आपको कहना नहीं आता, ठीक है। तो कहना आपको एनसीईआरटी सिखाएगी, ओके। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में पीसीआर के साथ। हम पढ़ेंगे फोटोकॉपी कैसे बनाना है, ठीक है। तो चलो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।